जैसे कि आज हम आपको हाइट बढ़ाने वाले सीरप के बारे में बताएंगे इस सीरप का काम होता है हाइट को बढ़ाना जैसे कि आप बहुत ज़्यादा छोटे दिखते हैं जो आपकी हाइट है वो बहुत ज़्यादा छोटी है आपकी हाइट बर्न नहीं रही है, तो अब इस समस्या में डॉक्टर के दौरा ये सीरप दिया जाता है पीने के लिए, यानि ये सीरप आपके हाइट को बढ़ाने में मदद करता है, ये सीरप काफी अच्छा सीरप होता है, ये मेडिसी डॉक्टर उनको प्रिस्क्राइब कर करके रखता है, चलिए अब हम आपको बताते हैं, ये मेडिसीन और क्या दिक्कत क्या समस्या रहती है मरीज को, तब भी डॉक्टर के दौरा ये मेडिसीन पे स्क्राइब किया जाता है, इस मेडिसीन का साइड इफेक्ट क्या होता है, ये मेडिसीन लेना कैसे होता है, कौन ये medicine नहीं ले सकता है इसे एक दिन में कितनी बार लेना होता है इसके बारे में आज हम आपको पूरा detail से जानकारी हिंदी में देंगे जैसे कि अगर किसी की height है जो बढ़ नहीं रहा है और एक प्रकार से हम कह सकते हैं जैसे कि उसकी height बढ़ रही है वो और भी अपनी height को और आपके body fitness को एकदम चुस्त दुरुस्त बना के रखता है ये आपके digestive system को भी एक तरह से proper ठीक करके रखता है जैसे कि आज किल क्या देखा गया है कि अगर किसी की height है वो छोटी है तो अपनी जो height उसकी छोटी है उसके वज़ा से उसके सरीर में काफी ज़्यादा उसे अज जाक उड़ा जाता है उनकी height को ले करके तो इन सारी समस्याओं में ये काफी अच्छा मदद करता है या जो आपके height है ये आपके height को बढ़ाने में काफी मददगार ये medicine होता है ये आपके height को बढ़ाने का काम करता है ये medicine doctor के दौरा काफी ज़्यादा prescribe किया जाता है जिन medicine अगर किसी की age जो जैसे की अगर किसी का age 15 साल 16 साल 17 साल 18 साल 19 साल 20 साल का अगर उनका age है तो ये medicine काफी अच्छा होता है जो उनकी age है age के according जो उनकी परकार से personality और उनका जो deal है यानि जो उनकी एक तरीके से growth है height है उसे ये बढ़ाने में काफी मददगार होता है ये मेडसीन डॉक्टर के दौरा काफी ज़्यादा पेसक्राइब किया जाता है जब किसी की जो हाइट की गुरोथ है वो नहीं बढ़ता है तो इस समस्या में जो हाइट की गुरोथ है उसे बढ़ाने में काफी मददगार होता है ये मेटसीन चलिए हम आपको इस सीरप के डोज के बारे में बताते हैं डॉक्टर के दौरा इस जो सीरप का डोज है कैसे निरधारत करके दिया जाता है जैसे कि जो सीरप का डोज होता है ये डॉक्टर के दौरा मरीज की इस्तिती यानि उसके बाडी वेट उसके एज उसक कार से कह सकते हैं दसे मलसूबा दसे मलसाम को डॉक्टर के दौरा पीने के लिए बता आ जाता है जले हम आपको इस मेडिसीन के कुछ साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं जैसे कि इस मेडिसीन का कोई भी खास साइड इफेक्ट नहीं होता है लेकिन अगर आप इस मेडि जिसके side defect हैं जो देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यद आपको और कोई side defect देखने को मिलता है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिश्ट से आप जाके तुरन संपरक करिए और ये medicine बंद कर दिये। जैसे कि जो और जैसे कि अगर किसी का age है जो 21 साल प्लस है यान उस समस्या में आपको क्या करना है अगर आपको अपनी height बढ़ानी है तो आपको daily running करना है, running के साथ में आपको दोड़ना है, gym जाना है और जैसे कि आपको लचकना है, कोई चीज पकड़ के आप gym करिये, उसे लचकिये, running करिये, आप दोड़िये खूब, आप अपने सरीर को पूरी तरह से एक तरीके से gym करिये, उसमें भी अगर आपकी जो height है वो बढ़ने की कुछ उम्मीद है कि आपकी height बढ़ सकती है, इसके अलावा याद आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है, तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप अपने दिक्कत परेसाने बताएं, उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेटसीन ले, कभी भी आपको कोई भी दवा, कोई भी मेटसीन आपको अपनी मर्जी से उप्योग नहीं करना है,